नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का quick hindi पर और मैं हूं abhinav singh. दोस्तों आज मैं लेके आया हूं MS PowerPoint के 15 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि एग्जाम्स में बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं। पावर पॉइंट का पार्ट जो होता है ट्रिपल सी एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। इससे संबंधित 12 से 13-14 क्वेश्चन कभी-कभी बोलते हैं और ज़्यादा पूछ लिया है, तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट होता है ये। ये तीसरा वीडियो है, इसके पहले मैंने स्पेशली पावर पॉइंट का दो वीडियो और बना चुका हूँ जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा और आप प्लेलिस्ट में जाके देखोगे तो वहाँ तो बहुत सारा मिल जाएगा आपको। M S Word, PowerPoint, Excel सबका अलग-अलग मैंने बनाया है। ईमेल से संबंधित भी कई सारे क्वेश्चन मैं बता चुका हूँ आपको। वैसे ही बाकी सारे वीडियो में डिस्कस करता रहता हूँ, लेकिन स्पेशली जो अलग से बनाया उसको ज़रूर देख लेना आप, तो आपको काफ़ी फ़ायदा मिलेगा। और आप ऐसे जो मेरे चैनल पर नए हो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकॉन भी प्रेस कर देना ताकि मेरी लेटेस्ट वीडियो आपको मिलती रहे। और पूरी वीडियो ध्यान से देखना, वीडियो आखिरी में मैं दो क्वेश्चन भी पूछूंगा जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। अब आज का पहला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा फॉन्ट का स्टाइल नहीं है? क्या बोल रहा है, फॉन्ट का स्टाइल नहीं है। तो बोल्ड है, क्योंकि बोल्ड हो जाता है। सुपर जितने भी हैं सब रेगुलर छोड़ के, जो रेगुलर होता है वो रेगुलर होता है, मतलब उसका कोई फॉन्ट स्टाइल नहीं है। तो यही इसका सही आंसर हो जाएगा। अब नेक्स्ट, डिलीट कमांड द्वारा किस प्रकार की स्लाइड को हटाया जा सकता है? तो क्या बोल रहा है कि हटाया जा सकता है, तो डिलीट कमांड जब प्रेस करोगे आप तो करंट स्लाइड जो होगा वो रिमूव हो जाएगा, मतलब हट जाएगा पूरी तरह से। लेकिन अगर जो करंट स्लाइड है उसको स्टॉप करने की बात आए, बंद करने की बात आए, तो जो ई एस सी वाला प्रेस होता है ये बटन, उसको प्रेस कर दोगे आप तो करंट स्लाइड स्टॉप हो जाता है। ध्यान देना ये बात। लेकिन ये क्या बोल रहा है, हटाने के लिए तो डिलीट कमांड से हम हटा सकते हैं। दोनों आपको पता होने चाहिए। अब नेक्स्ट, स्क्रीन के बॉटम पर स्थित कहाँ पर प्रदर्शित बटनों पर क्लिक करके प्रेजेंटेशन व्यू को बदल सकते हैं? तो क्या बोल रहा है, बॉटम, बॉटम पे तो स्टेटस बार होता है, बाकी title bar, menu bar, tool bar ये सारे ऊपर होते हैं। लेकिन ये जो टाइटल बार है, सॉरी स्टेटस बार है, ये, ये नीचे बॉटम पे होता है और वहीं से हम उसके व्यू को बदल सकते हैं। ठीक है। अब नेक्स्ट, यह कमांड किसी अन्य सॉफ्टवेयर से लाए गए ऑब्जेक्ट में कुछ परिवर्तन करने के काम आती है। तो क्या बोल रहा है कि लाए गए ऑब्जेक्ट, तो उसका ऑप्शन भी यही होगा ऑब्जेक्ट। जो ऑब्जेक्ट कमांड होता है तो जो कोई भी सॉफ्टवेयर से अन्य सॉफ्टवेयर से बात कर रहा है ना, दूसरे सॉफ्टवेयर से लाए गए ऑब्जेक्ट परिवर्तन करता है ये, तो कौन करता है, ऑब्जेक्ट ही करता है। अब नेक्स्ट, करंट स्लाइड का नोट पेज किस कमांड से प्रदर्शित होता है? तो इसका सही आंसर भी होगा नोट पेज, ए नंबर वाला।
ध्यान देना ये बात। ये सारे क्वेश्चन कुछ ऐसे होते हैं जो आप चाहोगे तो उसी हिसाब से कर भी सकते हो। मैं देखा हूँ बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं जो क्वेश्चन रहता है उसका आंसर उसी में छिपा होता है। अब नेक्स्ट, पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन निम्नलिखित एप्लीकेशन प्रोग्राम का हिस्सा है। तो सिंपल सी बात है, एम एस ऑफिस का हिस्सा है ये, ये सबको पता है ये बात, कभी गलती नहीं करना है। अब नेक्स्ट, किस व्यू में स्लाइड की एडिटिंग, टाइपिंग तथा फॉर्मेटिंग की जा सकती है? ये भी सिंपल सी बात है, नॉर्मल व्यू में, ध्यान देना ये बात, नॉर्मल व्यू में हम सब कुछ कर सकते हैं, एडिटिंग, टाइपिंग, फॉर्मेटिंग सब कुछ। अब नेक्स्ट, गाइडेंस कमांड का कार्य है। तो जो गाइडेंस कमांड होता है, हॉरिजॉन्टल गाइड को दिखाना ये भी करता है, वर्टिकल गाइड को दिखाना ये भी करता है, गाइड्स को छिपाना, तो तीनों काम करता है, मतलब ये उपरोक्त सभी इसका आंसर हो जाएगा। अब नेक्स्ट, सामान्य उद्देश्य जैसे फोटो एल्बम या क्विज शो के लिए एक पूर्ववर्णित प्रेजेंटेशन है। तो पूर्ववर्णित बता रहे हैं, मतलब बना हुआ। मैंने आपको पहले बताया था कि जो रेडीमेड होता है उसको क्या बोलते हैं, टेम्पलेट। तो इसका आंसर यही हो जाएगा, टेम्पलेट। ये पह-, पूर्ववर्णित मतलब पहले से बना हुआ होता है, तो इसका आंसर यही हो जाएगा। अब नेक्स्ट, जब आप अपने माउस को साइजिंग हैंडल के ऊपर मूव कराते हैं तो पॉइंटर किस तरह से हो जाता है? तो इसका सही आंसर होगा ये बी नंबर वाला, दो हेडेड एरो जैसा हो जाएगा। जब साइजिंग हैंडल के ऊपर आप मूव करोगे तो ध्यान देना ये बात, दो हेडेड एरो, ठीक है। अब नेक्स्ट, रूलर स्लाइड किस ओर प्रदर्शित होती है? तो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्या बोल रहा है, रूलर स्लाइड तो कहाँ प्रदर्शित होता है ये? ऊपर और बाएं, टॉप और लेफ्ट स्लाइड, ये बात ध्यान देना, रूलर स्लाइड। अब नेक्स्ट, वर्तमान प्रेजेंटेशन में नई स्लाइड इंसर्ट करने के लिए किस कमांड का उपयोग किया जाता है? तो बोल क्या रहा है, इंसर्ट। इंसर्ट करने की बात करें तो सिंपल सी बात है, इंसर्ट कमांड द्वारा हम कुछ भी इंसर्ट करने की बात है तो हम इंसर्ट से ही कराया जाता है, ठीक है, ये बात ध्यान देना। अब नेक्स्ट, स्लाइड फ्रॉम कमांड द्वारा प्रेजेंटेशन में क्या इंसर्ट किया जा सकता है? तो फाइल इंसर्ट किया जा सकता है, कोई भी फाइल हो, स्लाइड फ्रॉम कमांड द्वारा हम उसको इंसर्ट कर सकते हैं। अब नेक्स्ट, किसी दूसरी एप्लीकेशन में बनी फाइल को वर्तमान प्रेजेंटेशन में इंसर्ट करने की कमांड कौन सी होती है? दूसरे एप्लीकेशन में बनी, क्या बोल रहा है, दूसरे एप्लीकेशन से जब कोई चीज़ लाओगे तो स्लाइड, सी नंबर वाला स्लाइड फ्रॉम आउटलाइन इसको बोलते हैं, उस कमांड द्वारा हम उसमें इंसर्ट कर सकते हैं। ध्यान देना ये बात, दूसरी एप्लीकेशन में जब कोई फाइल बनी होती है तो उसको हम स्लाइड फ्रॉम आउटलाइन इसको बोलते हैं, उस कमांड द्वारा हम उसको इंसर्ट करा सकते हैं। इसमें भी इंसर्ट की बात आ रही है, लेकिन बाहर से बनी हुई फाइल की बात कर रहा है ये। अब नेक्स्ट, स्लाइड में टेबल जोड़ने की कमांड कौन सी है? तो सिंपल सी बात है, टेबल।
है कि नहीं? टेबल कमांड से हम टेबल जोड़ सकते हैं। तो दोस्तों यही था आज का आखिरी क्वेश्चन। बहुत छोटा वीडियो इसलिए मैंने दिया क्योंकि आपको बोरिंग नहीं होगी, इजीली आप समझ सकते हो इसको। अब आते हैं आज के क्वेश्चन पे। उससे पहले आप सभी से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करना और जो लोग मेरे चैनल पर नए हो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकॉन भी प्रेस कर देना। आज शाम को आठ बजे फिर से टेस्ट होगा, ये बात ध्यान देना, सब लोग रेडी रहना। आज मैं ईमेल के क्वेश्चन ला रहा हूँ इंपॉर्टेंट। अब आते हैं आज के क्वेश्चन पे। अब आज का पहला क्वेश्चन है, करंट स्लाइड को बंद करने की क्या प्रेस करेंगे? इसका आंसर आपको देना है। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, मैं देखा हूँ ये कई बार पूछा जा चुका है ये क्वेश्चन। अब आते हैं आज के दूसरे क्वेश्चन पे। प्रेजेंटेशन में हम वीडियो नहीं डाल सकते, ये True है या False? इसको भी आपको बताना, मैं कई बार डिस्कस कर चुका हूँ इसके बारे में। दोस्तों फिर आज के लिए इतना ही, फिर नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।